नमशकार देवियों और सजनों आज आपको मुलांक तीन के बारे में बताय जाएगा मुलांक तीन का स्वामी ग्रह प्रिहसपती यानि गुरुदेव हैं जो की फलित जोतिश एवम अंक जोतिश में विशेश माने जाते हैं तीन अंक में तीन, छेव, नौ तीनों अंक विद्यमान हैं जनवरी से दिसम्बर के मध्ध किसी भी माह की तीन, बारा, एकिस, वतीस तारीक को पैदा होने वाले जातकों का मुलांक तीन होता है तीन, छेव, नौ अंक आपस में मित्रवत रहते हैं एवं इनके जीवन में इन तीन अंकों की पुनरा वृत्ती होती है तीन मुलांक बिलकुल मुलांक एक की ही तरह मेत्व कांक्शी होते हैं तीन मुलांक वाले किसी के अधीन रहकर सहज नहीं हो पाते आपके जीवन का उद्देश्य तरक्की करके उनती के शिखर पर पहुचने का होता है जीवन में नाम कमाना एवं दूसरों पर धाक जमाना वद दूसरों को अपने नियंतर्ण में रखना आपकी कई खूबियों में से एक है अपने आदेशों का पालन भी आप सहजता से करवा लेते हैं आप किसी भी कारे को शीगरता से एवं अनुशासन में रहकर पूरा कर लेते हैं एवं आपकी यह इच्छा रहती है कि बाकी सब लोग भी इसी प्रकार अनुशासन में रहते हुए शीगरता से काम करें आप जो भी कारे अपने जीवन यापन के लिए चुनेंगे उसके शीर्ष पर पहुँच जाएंगे सश़ष्टर सेना पुलिस या सरकारी नौकरी में भी सफल रहेंगे आपके उपर आपके अधिकारी पूरा भरोसा कर सकते हैं एवं जिम्मेदारी वाले काम आपको आपके सीनियर्स पूरे विश्वास के साथ दे सकते हैं आपको सलाह दी जाती है कि आप तानाशाही ना करें नितने कानून ना बनाएं अपने विचारों को जबरदस्ती दूसरों पर ना थोपें एवं घर में या कारेस्थल में बिना कारण जगणों से दूर रहें आप अपने सभी शुबकार तीन, बारा, इक्किस, वतीस तारिक को शुरू कर सकते हैं एवं बड़े प्रोजेक्ट्स 19 फरवरी से 27 मार्च एवं 21 नवंबर से 27 दिसंबर के मद्धे शुरू कर सकते हैं यह समय 19 फरवरी से 27 मार्च एवं 21 नवंबर से 27 दिसंबर तीन नंबर का भागिशाली समय है ब्रियस्पती, शुक्रवार वा मंगलवार आपके शुब दिन है आपको आपका शुब रंग गुलाबी, बैंगनी, पीला वजामुनी है आप इने रंगों का प्रयोग अपने वस्तरों, घर या कारिस्थल में कर सकते हैं आपको नाड़ी, कूलहे, गठिया, चर्म रोग एवं मानसिक ठकावट से जुड़े रोग होने की संभावना रहेगी आपको अपने भोजन में चुकुंदर, शतावरी, सभी सुगंदवाली वनस्पती, बेर, सेब, शेहतूत, आडू, लॉंग, अनार, अनानास, अंगूर, पुदीना, जैफुल, जैतून, बादाम, अंजीर, इत्यादी को शामिल करें इस से आपको लाब होगा सेथ की दृष्टि से बारवा, तीसवा, उन्तालिसवा, अड़तालिसवा वा सत्तानवा साल विशेश रहेगा फरवरी, जून, सितंबर वा दिसंबर महीनों में भी अपनी सेथ का ध्यान रखें दोस्तों, आपका जीवन खुशियों से भरा रहे, इसी मनोकामना के साथ आग्या चाहता हूँ अगले भाग में मुलांक चार के बारे में बताया जाएगा नमस्कार